हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि घड़ी में टाइम को कैसे देखा जाता है। अगर आपको घड़ी में टाइम को देखने नहीं आता है तो इस वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा, आपको बिल्कुल आसान तरीका से आ जाएगा। तो घड़ी में टाइम को देखने के लिए आपको घड़ी के सुइयों के बारे में समझना होगा। देखिए, घड़ी में तीन प्रकार के सुई होते हैं। एक सुई होता है घंटा का, एक सुई होता है मिनट का और एक सुई होता है सेकेंड का। जो सबसे छोटा सुई होता है वह होता है घंटा का सुई, और जो सबसे बड़ा सुई होता है वह होता है मिनट का, और मिनट से थोड़ा सा छोटा होता है सेकेंड का सुई। आप घड़ी में जा कर के देख सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं कि घंटा का सुई कैसे काम करता है। देखिए, घंटा का सुई जो है जितना संख्या पर चल गया उतना ही टाइम हो जाएगा। जैसे अगर यह घंटा का सुई एक पर आ गया तो टाइम एक बज जाएगा। अगर यही घंटा का सुई दो पर चला गया तो समय दो बज जाएगा। आप लोग इसे अच्छे तरह से समझ गए होंगे। तो चलिए अब हम लोग समझ लेते हैं कि मिनट का सुई काम कैसे करता है। देखिए, जब भी आप मिनट का सुई देखते हैं तो आपको पाँच का पहाड़ा याद होना चाहिए। देखिए, अगर मिनट का सुई एक पर जाता है तो आपको पाँच का पहाड़ा एक बार पढ़ना है। जैसे देखिए, मिनट का सुई अगर एक पर होगा तो पाँच का पहाड़ा एक बार पढ़े तो वह हो जाएगा पाँच मिनट। अगर मिनट का सुई मान लीजिए कि तीन पर आ गया तो आपको पाँच का पहाड़ा को तीन बार पढ़ना है, यानी वह हो जाएगा पंद्रह मिनट। अगर मान लीजिए मिनट का सुई आठ पर आ गया तो आपको पाँच का पहाड़ा को आठ बार पढ़ना है, वह हो जाएगा चालीस मिनट। तो आप लोग इसे भी अच्छे तरह से समझ गए होंगे। देखिए, एक होता है और भी सुई जो होता है सेकेंड का। आपको सेकेंड का सुई को नहीं देखना है। घड़ी में अगर सेकेंड का सुई को देखना चाहते हैं तो घड़ी में जो सुई जल्दी जल्दी चलते रहता है वह सुई होता है सेकेंड का। अगर मान लीजिए कि घड़ी में जो छोटा सुई है वह है तीन के सामने और जो मिनट का सुई है वह है सात पर, तो समय कितना हो रहा होगा? देखिए, यहाँ पर घंटा का सुई तीन पर है तो समय तीन बजेगा। अब आपको देखना है कि मिनट कितना होगा। मिनट का सुई देखिए सात पर है तो हम लोग पाँच का पहाड़ा को सात बार पढ़ जाएंगे। पाँच का पहाड़ा सात बार पढ़े तो यह हो जाएगा पैंतीस, यानी यह टाइम हो रहा होगा तीन बजकर पैंतीस मिनट। तो आप लोग अच्छे तरह से समझ गए होंगे कि घड़ी में टाइम को कैसे देखा जाता है। तो चलिए अब हम लोग समझ लेते हैं कि ए एम और पी एम क्या होता है। देखिए, ए एम जो होता है उसको सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं। ए एम होता है रात बारह बजे से। कितना बजे से? रात बारह बजे से लेकर के दिन का बारह बजे तक, दिन बारह बजे तक। और जो पीएम होता है वह होता है दिन बारह बजे से रात बारह बजे तक। देखिए जो घड़ी में समय होता है वह बारह तक ही दिया हुआ होता है, लेकिन एक दिन में, एक दिन में कितना घंटा होता है? एक दिन में होता है चौबीस घंटा। तो देखिए चौबीस घंटा होता है घड़ी में, लेकिन बारह तक ही बजता है। तो कोई भी समय जो होता है वह एक दिन में दो बार बजता है। जैसे मान लीजिए छः, छः एक बार सुबह बजता है और एक बार बजता है शाम को। तो उसको जानने के लिए हम लोग एएम और पीएम का उपयोग को करते हैं। देखिए रात बारह बजे से होता है दिन बारह बजे तक। अगर मान लीजिए कि सुबह का छः बज रहा है तो आपको लिखना है छः बजे एएम, ठीक है। अगर आपको शाम का टाइम को लिखना है तो आपको लिखना होगा छः बजे पीएम। जैसे मान लीजिए कि आपके सर पढ़ाते हैं, अगर एक बार सुबह पढ़ाते हैं और एक बार शाम को, और वह टाइम जो है वह छः बजे है, तो आप कब जाइएगा? अगर छः बजे पीएम कहेंगे तो आपको जाना है शाम को, और अगर छः बजे एएम कहते हैं तो आपको सुबह जाना पड़ेगा। तो आप लोग अच्छे तरह से एएम और पीएम को समझ गए होंगे। तो चलिए हम लोग एक चीज़ इसमें और समझ लेते हैं। आप लोग कभी देखे होंगे कि मोबाइल फ़ोन में पंद्रह बज जाता है। अगर मान लीजिए कि पंद्रह बज गया तो टाइम कितना हो जाएगा? तो देखिए आपको देखना है कि पंद्रह जो है बारह से कितना आगे है, तो बारह के बाद हो जाएगा तेरह, चौदह, पंद्रह, यानी देखिए बारह से तीन आगे है। तो हम लोग कहेंगे पंद्रह बजे यानी कितना बज रहा है, यह बज रहा है तीन। अगर मान लीजिए आपके मोबाइल फ़ोन में जो है वह बज गया अठारह, तो यह कितना बजेगा? आपको देखना है कि बारह से अठारह कितना आगे है। तो बारह से जो अठारह होता है वह होता है छः आगे, यानी हम लोग कहेंगे कि वह छः बज रहा है। तो आप लोग अच्छे तरह से समझ गए होंगे घड़ी में टाइम को देखने के लिए और एएम और पीएम के बारे में। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।